दो लोगों के लिए हल्दी की चाय बनाने के लिए लगने वाले इंग्रेडियन्ट से एक बड़ा कप पानी, आदा कटा हुआ नींबू, अद्रक, हाफ टीस्पून हल्दी पॉडर, दो से तीन तूलसी के पत्ते और स्वीट बनाने के लिए रो हनी, तो सबसे पहले हमें एड़ करना है पानी, उसके बाद इसमें डालना है हाफ टीस्पून हल्दी पॉडर, उसके बाद इसे एलोई श्रेड होने तक उबालना है, तो मैंने इसे मिनिमम पाच मिनिट तक उबाला है, और आप यहाँ पे देख सकते हो, इसका कलर भी चेंज हो चुका है, एलोई श्रेड, तो अभी हम इसमें डालेंगे अद्रक, का और तुल्सी के पतлед, और इस्को चमाश से मिक्स गाडेंगे, उसके बद हमें ग्यास को बुलक कर देना है, उसके बाद चाय को हल्का सा गुन-गुना होने द देना है, और गुन-गुना होने के बाद हम इसमें बाक्य के इन्डिटेंट्स डालेंगे, तो अभी यह यह तो अभी हम इसमें डालेंगे निम्बू ये एक से दो चमच के करीब निम्बू कर रस होगा और उसके बाद हम इसमें डालेंगे हनी यहां पर एक बड़ा चमच हनी डाल रहे हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है अभी आप यहां पर देख सकते हो चाय का कलर पूरा एलो हो चुका है मतलब यह अच्छे से मिक्स हो चुका है अभी तो अभी हमारी यह हल्दी की चाय रेडी हो चुकी है तो अभी हम इसे एक कप में निकाल लेते हैं और आपको यह हल्दी की चाय रात को सोने से पहले लेना है यह बहुत ही हेल्दी है और अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करना बिलकुल ना भूले और प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल तो अट्यू अच्छ फॉर वच्छ वाच्छ वच्छ वाच्छ सब्सक्क्राइब अग्यू आपको आपको अग्यू अग्यू और अट्यू श्याए ते लाइ , चैनल